हेलो एवरीवन, तो आज हम अपने वॉइस के जो टॉपिक हम कर रहे हैं उसी को, तो अब इसमें क्या आएगा कि हमने पिछली स्लाइड्स में पढ़ा था कि सब्जेक्ट अगर Active है तो सारा काम जो है वो डूअर कर रहा है, अगर सब्जेक्ट रिसीवर है तो वो सेंटेंस पैसिव है। और हमने पढ़ा था कि स-, वॉइस जो हैं वो टू टाइप्स के होते हैं, Active एंड पैसिव। उसके बाद में मैंने आपको स-, Active और Passive Voice का स्ट्रक्चर के बारे में बताया था। उसके बाद में मैंने आपको ये बताया था कि किस तरह से हम सेंटेंस में उन्हें यूज़ करते हैं। ओके, आज हम पढ़ेंगे उसी को आगे हम कंटिन्यू करेंगे। तो अगर आपको याद हो तो मैंने आपको ये बताया था कि जो पैसिव सेंटेंस है हमारा उसमें हम, अ, वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ करते हैं और हम यूज़ करते हैं हेल्पिंग वर्ब। ओके, ये कहा था मैंने। और मैंने कहा था कि ये स्ट्रक्चर है, ऑब्जेक्ट है, बाय है, सब्जेक्ट है। ओके, सब्जेक्ट है जो वो ऑब्जेक्ट बन जाता है, ऑब्जेक्ट है सब्जेक्ट बन जाता है। और जो वर्ब है उसमें हम हेल्पिंग वर्ब यूज़ करते हैं प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ करते हैं। मैंने आपको यहाँ पर ये बताया था कि पैसिव में जब हम हेल्पिंग वर्ब यूज़ करते हैं तो हम वहाँ पर एक स्ट्रक्चर यूज़ करते हैं, बी प्लस वर्ब की third form is equal to passive. अभी आप मुझे ये बताइए कि बी क्या है, ये बी क्या था? सो बी मैं आपको बताऊं, बी जो है यहाँ पे मैं लिख देती हूँ, जो बी होता है हमारा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, अ, कॉन्सेप्ट है। बी जो है वर्ब की उस फॉर्म के लिए यूज़ किया जाता है जिसके अंडर क्या क्या जाता है, इज एम आर। प्रेजेंट के अंदर इज एम आर जो है वो बी की कैटेगरी में क्या, अ, फॉल करते हैं। Then was were and जो लास्ट हमारा, अ, रह जाता है वो है बीन। तो बी की कैटे-, कैटेगरी में ये फॉल करते हैं, ठीक है, इज एम आर, वाज वर और बीन। यानी कि अगर सेंटेंस में हेल्पिंग वर्ब है तो हमने is am are, was were या बीन यूज़ करते हैं, उसी के साथ में हम वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ करते हैं। लेकिन अगर आपके पास हैज़ की जो फॉर्म है वो आ जाए, जैसे कि हैज़ आ जाए या हैव आ जाए या हैड आ जाए, ओके, तो इसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे, या फिर हमारे पास विल या शैल आ जाए। क्या कभी आपने नोटिस किया है कि हम कभी अकेला विल लगा दें और वर्ब की थर्ड फॉर्म लगा दें? हम लिखते हैं ऐसे will written, no, we wrote will be written. That means जो विल है वो कभी भी अकेले नहीं आ सकता, उसको बी को लेके आना पड़ेगा साथ में। ये we form बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अच्छा, अगर हमने आ, इसको पास पैसिव में चेंज करना है और हम लिख दें हैज़ रिटर्न, तो पैसिव में नहीं बनेगा वो सेंटेंस। हैज़ रिटर्न जो है वो फिर Active में ही रह जाएगा। अगर हमने उसको पैसिव में बनाना है तो हमें बी की कोई ना कोई फॉर्म ज़रूर लेनी पड़ेगी। जैसे कि हमें बी की हमें बी की इज एम आर या वॉज वर या बीन, इसमें से हमें कुछ ना कुछ ज़रूर यूज़ करना पड़ेगा, तभी वो जो है सेंटेंस हमारा पैसिव में आ पाएगा। अकेला हैज़ और थर्ड फॉर्म लगा दे तो नहीं बनेगा, हैव लगा दे थर्ड फॉर्म लगा दे तो भी वो पैसिव में नहीं जाएगा, हैड लगा दे वर्ब की थर्ड फॉर्म लगा दे तो भी वो पैसिव में नहीं जाएगा, विल और शैल अकेला लगा दें तो भी वो पैसिव में नहीं जाएगा। ये एक हेल्पिंग वर्ब ज़रूर लेंगी, या तो बी या इज एम आर या बीन, इस तरह से ये कुछ ना कुछ पैसिव वर्ब ज़रूर लेंगी, ठीक है। नेक्स्ट जो है हम इसके कुछ गोल्डन रूल्स पढ़ेंगे जिसको कि कभी भी चेंज नहीं किया जा सकता। अगर आप वॉइस का यूज़ कर रहे हैं तो इन बातों का ध्यान रखना आपके लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है। जैसे कि वॉइस में जो है टेंस कभी भी चेंज नहीं होता। What does it mean? इसका मतलब ये है कि अगर आपका टेंस जो है अगर वो past में है और आपने उसको पासिव में चेंज कर दिया तो वो टेंस ये नहीं है कि वो past से future में हो जाएगा या वो past से प्रेजेंट में हो जाएगा। नो, वो रहेगा तो past में ही, बस उसका सब्जेक्ट चेंज होगा सिर्फ, और उसके अलावा कुछ भी चेंज नहीं होगा। Then आपको याद रखना है कि सेकेंडली आपको याद रखना है कि वर्ब की थर्ड फॉर्म ही हमेशा Passive Voice में यूज़ होती है। ओके, Passive Voice में हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ होती है। और आपको याद रखना है कि हम किसी ना किसी प्रेपोजिशन का यूज़ कर, ज़रूर करते हैं, बट जो मोस्टली हमारी प्रेपोजिशन यूज़ होती है वो है बाय। ओके, वहीं पे अगर वर्ब जो है वो फॉलो करती है एडजेक्टिव को, if verb follow adjective, any adjective verb जो वर्ब अगर फॉलो कर रही है तो उसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से रहेगा कि वर्ब आएगा, then एडजेक्टिव आएगा, ठीक है, then when आएगा, then pronoun आएगा, then helping verb and then verb की थर्ड फॉर्म, जैसा कि आप देख ही पा रहे होंगे। इसका एग्जाम्पल क्या हो सकता है? अगर मैं कहूँ, uh, अगर मैं बोलूँ rose smells sweet, if I say rose smells sweet. Okay, तो आप मुझे इस स्ट्रक्चर के हिसाब से इसको चेंज करके दिखाएंगे। जल्दी से इसे अपनी नोटबुक में सॉल्व कर लीजिए। रोज़ स्मेल स्वीट, तो इसका स्ट्रक्चर ये रहेगा कि इसका हम सब्जेक्ट चेंज नहीं करेंगे, रोज़ का रोज़ ही रहेगा। अब स्मेल्स की जगह पर क्या आएगा, इज़, रोज़ इज़, और आगे क्या आएगा, एडजेक्टिव स्वीट। एडजेक्टिव क्या है हमारा यहाँ पर, sweet. Then when rose is sweet when it is smell, इस तरह से इसका कुछ, rose is sweet when it is smell. यहाँ पे हमने प्रोनाउन यूज़ किया इट इज़, और इसी प्रोनाउन को हम ऑलमोस्ट यूज़ करते हैं इट इज़, अगर वो आ, उसको हम पर्सन के हिसाब से चेंज करेंगे क्योंकि वो किस पर्सन में चेंज होगा। लेकिन अगर आपको ये स्ट्रक्चर अभी समझ में नहीं भी आया है देन इट्स ओके. इसको आप जब बाद में इसको सारे टेंस, सारे वॉइसेस को रिवाइज कर लेंगे तो आपको ये, आप बाद में भी इसको रिवाइज कर सकते हैं। नेक्स्ट चलते हैं। अब प्रेपोजिशन का क्या रोल होता है? प्रेपोजिशन का रोल आप पर्सन के हिसाब से लगाते हैं। जैसे कि अगर कोई पर्सन के बारे में हम बात कर रहे हैं, लिविंग चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं, तो हम बाय का यूज़ करेंगे। अगर वो कोई थिंग है तो हम उसकी जगह पे एट का यूज़ भी कर सकते हैं, ठीक है। और नॉन के लिए जैसे कि कुछ प्रेपोजिशन फिक्स होती हैं, उसके साथ में उसी प्रेपोजिशन का यूज़ किया जाता है उस पर्टिकुलर वर्ब के साथ में। जैसे हम filled with water is, the pot is filled with water, हम ऐसे यूज़ करते हैं। अरेंज्ड, कंटेन्ड, टायर्ड, टायर्ड के साथ में ऑफ ही जाता है कंजक्शन। तो ये कुछ कंजक्शन होती है जो हमको याद करनी पड़ती हैं कि वो फिक्स होती हैं। खैर ये प्रेपोजिशन का पार्ट है, बट इसको वॉइस में भी ये हमारे काम कहीं ना कहीं आ सकता है, बट मोस्टली हम बाय का ही यूज़ करते हैं। ओके, नेक्स्ट नेक्स्ट हम पढ़ेंगे इनडेफिनेट टेंस।